पालक का इस्तेमाल करते हुए बहुत तरह तरह की सब्जियाँ आपने अपने घर में बनाई होंगी, लेकिन आज जो पालक की सब्ज़ी बन रही है ना, बहुत ही यूनिक है, एकदम डिफरेंट है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक बर्तन में डेढ़ लीटर पानी गर्म करने रख दिया है। इसमें आधा चम्मच नमक डाल दिया है और आधा चम्मच इसमें मैंने चीनी डाल दी है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। नमक और चीनी इसलिए डाला है क्योंकि हम इस पानी में पालक को उबालेंगे। तो जब आप पालक उबालें तो पानी में थोड़ा सा नमक चीनी डालने से इसका कलर बहुत ही बढ़िया ग्रीन बना रहता है, ये काला नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो पालक लिया है। पालक को अच्छे से धोने के बाद इस पानी में मैंने डाल दिया। अब पालक को आपको केवल दो से तीन मिनट के लिए ही पकाना है, ज़्यादा देर तक इसे नहीं उबालना है। दो तीन मिनट में ही ये तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर अब पालक तैयार है, इसे गर्म पानी से निकालेंगे और तुरंत इसे हम बर्फ़ वाले ठंडे पानी में डालेंगे। और ये जो पानी बचा है ना, जिसमें हमने पालक उबाला है, इसे फेंकना नहीं है, इसका इस्तेमाल हम सब्जी बनाने के लिए करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बर्तन में मैंने पानी में आइस डाली हुई है, इसमें हम पालक डाल देंगे, इससे तुरंत ही इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा। ठंडे पानी में डालते ही तुरंत पालक ठंडा हो चुका है। बस अब आपको इसे निकालना है और मिक्सी के जार के अंदर इसे डाल देना है। तो सारा पालक हम इस जार के अंदर डाल देंगे, जार का ढक्कन बंद करेंगे और पालक को पीस कर हम तैयार कर लेंगे। इसका एक फ़ाइन प्यूरे आपको बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमने पालक को पीस लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया आया है, ये बिल्कुल भी काला नहीं पड़ा है। इसे साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो कच्चे आलू को छील कर घिस कर अच्छे तरीके से तीन चार बार पानी में धो लिया और निचोड़ कर ये मैंने आलू लिए हैं। आलू के लच्छे बना लिए हैं मैंने। और यहाँ पर मैंने दो प्याज को इस तरीके से बारीक बारीक स्लाइसेस में कट किया है, लंबाई में पतला पतला कट करके इसे लिया है, ये इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर आधा चम्मच इसमें डाल देंगे अदरक, आधा चम्मच इसमें जाएगा लहसुन। अदरक और लहसुन को मैंने घिस के लिया है। एक हरी मिर्च को बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो इसमें जा रहा है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन और इसमें आप डाल दें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें डाल दें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। और यहाँ पर इसमें आपको डाल देना है दो से तीन पिंच हींग और ये जा रहा है इसमें आधा चम्मच नमक। अब यहाँ पर बाइंडिंग के लिए मैंने लिया है एक कप बेसन, ये बेसन हम इसमें डाल देंगे। और अब आपको इसमें डाल देना है एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं डाला है मैंने, यहाँ पर बेकिंग पाउडर डाला है। मैंने इसमें बेकिंग पाउडर क्यों डाला है ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। अब यहाँ पर इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। अगर ज़रूरत हो तो आप एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। तो ये देखिए अब यहाँ पर सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं और जब मैं इसे इस तरीके से बांध रही हूँ तो ये बंध रहा है। तो बस ऐसा ही हमें चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपको इससे छोटे छोटे बॉल्स तैयार करने हैं। तो यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा मिक्स लिया है, इस तरीके से हाथों से छोटे छोटे बॉल बनाएंगे। हाथों पर हल्का सा ऑयल लगा लें जिससे ये बॉल आसानी से बन जाएंगे और ये बेसन आपके हाथों में नहीं चिपकेगा। अब यहाँ पर ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल अच्छा गर्म है और ये बॉल बनाकर हम इस तरीके से ऑयल में रखते जाएंगे। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई करना है। थोड़ी देर के लिए इन्हें एक तरफ से सिकने दें, उसके बाद आप इन्हें पलट दें और इस तरह अलट पलट कर डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई करें। अब मैं बताती हूँ इसमें मैंने बेकिंग पाउडर क्यों डाला। देखिए, अगर आप इसमें बेकिंग सोडा डालते, जिसे खाने वाला सोडा बोलते हैं ना वही, तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल को सोख लेते। बेकिंग पाउडर डालने से ये अंदर से सॉफ्ट बनेंगे और बिल्कुल भी ऑयल को नहीं सोखेंगे। तो बस बॉल्स तैयार हैं, फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं और सारे बॉल्स इसी तरह फ्राई कर लेंगे। अब जो ऑयल था ना इस पैन में, वो मैंने अलग बर्तन में निकाल दिया है और यहाँ पर मैंने इसमें टू टेबल स्पून ऑयल बचाया है और इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच हींग डाल दिया है। एक काली बड़ी इलायची इसमें डाल दी है और एक तेज़पत्ता डाल दिया है। सभी खड़े मसालों को अच्छे से आपको भून लेना है। अब यहाँ पर खड़े मसालों को भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को पतले पतले स्लाइसेस में कट करके लिया है, लंबाई में इन्हें कट किया है और इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। तो प्याज को हल्का सा भूनने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच अदरक, आधा चम्मच लहसुन। लहसुन और अदरक को मैंने घिस के लिया है, तो इन्हें भी हम प्याज के साथ में ही भून लेंगे। तो यहाँ पर अब देखिए मैंने सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से भून लिया है, अदरक लहसुन प्याज सब कुछ भून चुका है। तो यहाँ मैंने आधा चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर और आधा चम्मच इसमें डाल दिया है नमक। सभी मसालों को मिक्स करेंगे और इन मसालों को भी हम थोड़ा सा भूनेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा तीखा नहीं होता है, इससे कलर अच्छा आता है। अगर आप नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं तो थोड़ा कम आपको डालना है। अब यहाँ पर मैंने तीन टमाटर को बारीक कट करके इसमें डाल दिया है, साथ ही दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल दिया है। आपको क्या करना है, इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है और टमाटर को सॉफ्ट होने तक आपको कुक करना है। अब आप यहाँ पर इसे कवर कर दीजिए लगभग दो मिनट के लिए, ताकि इसे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। और दो मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया है और ये देखिए सारे टमाटर अच्छे तरीके से कुक हो गए हैं, ये सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब आपको इन्हें इस तरीके से मैश कर देना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा मसाला तैयार हो रहा है और आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह कुक हो चुका है, इससे ऑयल सेपरेट हो रहा है। और अब ये जो तेज़पत्ता है इसे मैं निकाल दूंगी क्योंकि इसका फ्लेवर इस मसाले में आ चुका है, तो इसे हम हटा देते हैं। और अब यहाँ पर जो हमने पालक की प्यूरे तैयार की थी वो हमें इसके अंदर डाल देनी है। अब ये मिक्सी के जार में थोड़ी सी प्यूरे लगी रह गई है, तो इसमें थोड़ा पानी डालकर आप इसे इसमें डाल दीजिए। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगभग इसे चार से पाँच मिनट के लिए आपको ऐसे ही कुक होने देना है।
और अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जब इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए, ये कुक हो जाए, तो आप इसमें आधा कप डाल देंगे दही। दही को मैंने फेंट कर लिया है। दही डालने के बाद तुरंत ही आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें फिर से उबाल आने तक इसे आप पकाएंगे। अगर आप दही डालने के बाद तुरंत इसे मिक्स नहीं करते हैं तो दही का फटने का डर होता है। और जब आप दही डालेंगे तो आपको गैस का फ्लेम लो रखना है। कभी भी हाई फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर सब्जी में दही ना डालें। अब देखिए मैंने इसे लगातार चलाया है और इसमें अच्छे से उबाल आ गया है, बिल्कुल भी ये नहीं फटा है। अब देखिए जिस पानी में हमने पालक उबाला था ना, वही पानी मैंने बचा के रखा था, उसे फेंका नहीं था, तो वही पानी हम सब्जी में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। क्योंकि जिस पानी में हमने पालक उबाला था वो एकदम बहुत ही बढ़िया पोषक तत्वों से भरपूर पानी है, तो उसे फेंकना नहीं है, उसे ऐसे ही सब्जी में इस्तेमाल करना है। अब यहाँ पर इसे कवर कर देते हैं और पाँच मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तो पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं सब्जी में अच्छा उबाल आ चुका है। अब जो हमने बॉल्स तैयार किए थे वो हम इसके अंदर डाल देंगे। आलू और प्याज के बॉल्स आपको इसके अंदर डाल देने हैं। अच्छे से इसे इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और ढककर आपको लगभग पाँच मिनट के लिए इसे और कुक कर लेना है। तो मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए कुक होने देते हैं। अब पाँच मिनट बाद सब्जी अच्छी तरीके से बन चुकी है, ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। इससे ज़्यादा गाढ़ा इसे नहीं करेंगे क्योंकि सब्जी ठंडी होने पर और गाढ़ी हो जाएगी। बस अब आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे सुपर टेस्टी बनाने के लिए इसमें एक तड़का और लगाना है। तो इसके लिए गैस पर एक तड़का पैन रखा है जिसमें आपको दो चम्मच के करीब डाल देना है घी और घी को गर्म होने दीजिए। और उसके बाद आठ से दस लहसुन की कलियां ली हैं जिन्हें बारीक कट करके इसके अंदर डाल दिया है। यहाँ पर आपको लहसुन का पेस्ट इसमें नहीं डालना है, लहसुन को इस तरीके से बारीक कट करके ही डालना है। इसे घी में आपको थोड़ा भूनना है और उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए लाल मिर्च। मैंने दो साबुत सूखी लाल मिर्च को तोड़कर इसमें डाल दिया है और इन्हें अच्छे से भून लेते हैं। जब ये भुन जाएगा तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिर इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी डाल दें। अब बस इसे मिक्स कर लें, तड़का तैयार है। और इस तड़के को अब आपको डाल देना है सब्जी के ऊपर इस तरीके से। बहुत ही स्वादिष्ट पालक की सब्जी हो चुकी है बनकर तैयार। अब आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। इसे आप पूरी, पराठे, चपाती, राइस, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और जो ये बॉल्स बने हैं एकदम सॉफ्ट बॉल बन के तैयार हुए हैं। मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही यूनिक। अगर सब्ज़ी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें। मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना आप बिल्कुल भी ना भूलें।